Bajaj Platina 125 HTR के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि bajaj की platina 125 सीसी में इंडियन मार्केट में कब आएगी, क्या-क्या बदलाव होंगे, प्राइस में कितने रुपए का इंक्रीज आएगा, सभी डिटेल्स के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं चेंजेस के बारे में। तो यार जो platina अभी आपको मिल जाती है इंडिया में, उसमें आपको ऊपर की साइड मिल जाता है एलईडी का डीआरएल। तो यार वो डीआरएल अब हटने वाला है। जी हाँ, 125 बाई जो आएगा वेरिएंट, उसमें आपको डीआरएल मिलेगा एलईडी के हेडलाइट के अंदर इनबिल्ड, यानी कि भाई गाड़ी में आपको जो है अब एलईडी का हेडलाइट भी देखने को मिलेगा। साथ ही भाई आपको उसी के अंदर आपको इनबिल्ड देखने को मिल जाएगा एलईडी का डीआरएल भी, जैसा कि यार आपको आजकल सभी गाड़ियों में मिल जाता है। राइडर हुई, ग्लैमर हुई, और भाई जो ये सारी गाड़ियां हैं इनमें आपको जैसा सेटअप मिलता है सेम आपको वैसा ही मिल जाएगा आने वाली 2023 की नई bajaj platina 125 HTR में भी। और यार गाड़ी में आपको मिल जाएगा वही पुराना टेल लाइट हेलोजन का, और आपको वही पुराना मिलेगा इंडिकेटर हेलोजन का। यार इंडिकेटर में और टेल लाइट में कोई भी बदलाव नहीं होंगे, लेकिन जो हेडलाइट का सेटअप है उसमें आपको डेफिनेटली चेंजेस मिलेंगे। बाकी यार गाड़ी का जो मीटर है ना वो अभी आपको मिल जाता है सेमी कंसोल के साथ, तो bajaj वो मीटर कंसोल भी चेंज करके आपको देगा, यानी कि भाई आपको इसमें मिलने वाला है फुली डिजिटल मीटर कंसोल। क्योंकि यार आजकल जो है जो गाड़ियां 100 सीसी की हैं, 110 सीसी की हैं और भाई 125 सीसी की हैं, उनमें आपको डिजिटल मीटर तो दे ही रहे हैं, चाहे वो जो भी ब्रांड हो, लेकिन यार bajaj अपनी गाड़ियों में डिजिटल मीटर नहीं देता है, चाहे वो एनएस हो चाहे वो आरएस हो। तो यार अब जो है bajaj अपनी platina में भी देगा आपको फुली डिजिटल मीटर, या जो होगा बेसिक सा ही, लेकिन आपको डिजिटल के साथ ही देखने को मिलेगा। साथ ही भाई इसमें आपको मोबाइल फ़ोन की कनेक्टिविटी भी मिलेगी भाई, जिससे कि आपको मैसेज और कॉल तो इंडिकेट कर ही देगा। बाकी यार आपको मिल जाएगा मोबाइल चार्जिंग पोर्ट भी आने वाली नई bajaj platina 125 HTR में भी। बाकी यार आपको गाड़ी में मिल जाएगा फ्रंट में डिस्क सिंगल चैनल एबीएस के साथ, पीछे आपको मिलेगा ड्रम ब्रेक का ऑप्शन, जो कि यार पीछे भी आपको कंबाइंड ब्रेक का सिस्टम मिलेगा। भाई bajaj सेफ्टी पे काफ़ी अच्छा ध्यान देता है। बाकी यार गाड़ी का जो भाई टैंक है वहाँ पे आपको टैंक फ्लैप वगैरह देखने को मिल जाएंगे। भाई गाड़ी की जो सीट है वो आपको सिंगल पीस ही मिलेगी। गाड़ी के भाई जो ग्रैब रेल्स हैं वो भी आपको सिंगल पीस ही मिलने वाले हैं। भाई गाड़ी का जो इंजन है वहाँ पे आपको काउल वगैरह देखने को मिल जाएगा। बाकी यार गाड़ी का जो हैंडल बार है क्रोम फिनिश्ड ही आपको मिलेगा, जैसा आपको अभी मिल जाता है। और यार फ्रंट में आपको मिल जाएगा टेलीस्कोपिक का फॉर्क, लेकिन यार वो थोड़ा सा आपको मोटा मिलेगा।
अभी के मुकाबले। और यार पीछे आपको मिल जाएंगे ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। बाकी यार गाड़ी में आपको मिलेगा फ्रंट में 90 सेक्शन का टायर, पीछे आपको मिल जाएगा लगभग 110 का टायर, क्योंकि यार platina का जो इंजन है वो बढ़ रहा है तो भाई टायर का साइज भी बढ़ेगा। बाकी यार टायर्स आपको मिल जाएंगे ट्यूबलेस 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ। और इसका भाई जो फ्यूल टैंक है वो अभी आपको मिल जाता है 10.5 लीटर का, तो भाई bajaj उसे भी बढ़ाएगा। और यार गाड़ी का जो डायमेंशन है, जो व्हील बेस है भाई, जो ग्राउंड क्लियरेंस है, जो सीट की हाइट है, इन सभी में आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। और यार इसका जो डीआरएल है वो इसका सबसे बड़ा अपडेट होगा लुक को लेकर भाई फ्रंट से। बाकी यहाँ टैंक भी काफ़ी बड़ा अपडेट रहेगा। और यार bajaj इसमें आपको देगा बिल्कुल ही नए कलर्स और बिल्कुल ही नए ग्राफिक्स। और यार इसका जो इंजन है वो आपको EFI के साथ ही देखने को मिलेगा भाई, उसमें आपको FI वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ गाड़ी का जो इंजन है उसके जो specs हैं वो बढ़ा दिए जाएंगे भाई, गाड़ी की जो पावर फिगर है वो भी काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। और इसका भाई जो होगा प्राइस वो आपको लगभग देखने को मिल जाएगा इंडिया में अस्सी हज़ार रुपये के आसपास तक का एक्स शोरूम। तो भाई ये प्राइस कंफर्म है। और यार ये गाड़ी लॉन्च होगी आने वाले 2 से 4 मंथ के बीच में। तो भाई जो वीडियो है ना इसे आप कर दो लाइक, और भाई जो है चैनल साथ ही आप इसे भी कर लो सब्सक्राइब। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और भाई बताना कि आपको ये अपडेट और न्यूज़ कैसी लगी, आपको अगले वीडियो कौन सी गाड़ी पे चाहिए वो भी आप कमेंट डाउन कर देना।